दिखते हैं लेसन फाइव है दा सेल फिस जाइंट एक स्वार्थी दैत या स्वार्थी राक्षेस के बारे में कहान ही बताई गई है जिसकी राइटर ओसकर वाइल है एक पहला क्वेशन दिखते हैं वें डिड़ दा चिल्डरन प्ले बच्चे कव खेलते थे इन दा आने के बाद तो पहली लाइन जो है जैसे बच्ची राक्षेस के बगीचे में खेलते थे तो यह लिखा जाएगा दा चिल्डरन प्ले की जगा प्लेट सेकेंड फॉर्म इंदा जाइंट्स गार्डन कर देंगे और दौपहर को इंदा आफ्टर नून दौपहर को ठेक है इंदा आफ्टर नून आफ्टर मतलब के बाद आफ्टर कमिंग फ्रॉम स्कूल से आने के बाद इंदा आफ्टर नून लिखेंगे आफ्टर के बाद और कमिंग फ्रॉम स्कूल से आने के बाद तो दा चिल्डरन प्ले इंदा जाइंट्स गार्डन इंदा आफ्टर नून after coming from school school से आने के बाद तो केवल एक लाइन आपको जोड़नी है in the afternoon और after coming from school तो पहली लाइन इस प्रकार से लिखी जाएगी the children played second form कर दिया जाए in the giant's garden लिखा और in the afternoon मतलब दौफर को after coming from school लिखा तो the children played second form in the giant's garden in the afternoon after के बाद coming from school second question देखते है why was the little boy crying के छोटा वालक जो था crying क्यों कर रहा था क्यों रो रहा था तो छोटा वालक इसलिए रो रहा था क्यों की वह पेड़ पर चड़ने में समर्थ नहीं था इस बाक को कैसे बनाया जाएगा पहली line question की है तो आप लिखेंगे the little boy was crying he was not able to climb up tree he was not able to climb up tree तो पहली line हमने question की लिखी है the little boy was crying was I kriya लगा की the little boy was crying because लिखा क्यों की फिर he was I kriya he was not able was समर्थ नहीं था to climb up मतलब जड़ने में to climb up tree पेड़ पर चड़ने में he was not able to climb up the tree तो पहली line question की है the little boy was crying लिखा because और पीछी लिखा फिर he was not able to climb up the tree लिखा he was not able to climb up the tree अगला question तीसरा है why was the giant angry राक्चस क्रोधित क्यों हुआ नाराज क्यों हुआ जब he came near वहाँ पास आया the child जब वहाँ बच्चे के पास आया the final time अंतिम बार राक्चस नाराज क्यों हुआ जब वह अंतिम बार बच्चे के पास आया तो राक्चस इसलिए नाराज हुआ जब वह अंतिम बार बच्चे के पास आया क्योंकि उससे बच्चे के पेरों और रहतेलियों पर जख्म दिखाई दिये तो किस प्रकार बनाया जाएगा दिखते हैं सबसे पहली लाइन क्वेश्चन की होगी राजा जो राक्षस था इसलिए नाराज हुआ जब आए अनतिम बार जो है बच्चे के पास आया क्योंकि तो यहां से अपने लिखा कि दा जाइंट वाज एंग्री वहन ही केम नियर दा चाइल दा फाइनल टाइम और लाश्ट में देखे उन पर जो पाम स हतेली होती है हतेली पर और मतलब पैरों पर आफदा आफदा चाइड़ मतलब वा उस एंड फीट आफ दा चाइल्ड फीट आफ दा चाइल्ड फीट मतलब पेरों और पाम्स मतलब हतेलियों पर तो कैसे बनाया गया दा जाइंट वाज एंग्री वैन ही केम नियर दा चाइल्ड दा फाइनल टाइम विकोज और ही सा उसे दिखाई दिये वाउंट्स जख में केम नियर दा चाइल्ड दा फाइनल टाइम विकोज और जूड़ा आपने फिर ही सा उसे दिखाई दिये वाउंट्स जख में दिखाई दिये ओन दा पाम्स थेलियों पर एंड फीट और पेरों पर आफ दा चाइल्ड वच्चे के तो फिर दा जाइंट वाज एंग्री वै झाल